Hello friends, very warm welcome to LK ACADEMY. और आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं important bills and acts part number 2। अ, पिछली बार हमने रिवर डिस्प्यूट अमेंडमेंट बिल देखा, सीएए देखा, एनआरसी देखा, अ, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जो नंबर्स इंक्रीमेंट हुई वो बिल हमने देखा। तो आज हम कंटिन्यू करेंगे उसके दूसरे पार्ट में। ओके, और पहला जो बिल था वो था हमारा जो लास्ट हमने, अ, पिछली बार जो लास्ट बिल देखा था वो था हमारे लिए the citizenship amendment bill. I hope now this bill is crystal clear. Okay, exam में काफी ज्यादा चांसेस है कि इस बिल में से काफी सारी चीजें आपको पूछी जा सके। तो आपको बेसिकली जो छ-, अ, छह माइनॉरिटीज है उनके नाम याद रखने हैं, कौन से कंट्रीज में से माइनॉरिटीज को बुलाया जाने वाला है और इस एक्ट में इंक्लूड किया जा रहा है, वो चीज आपको याद रखनी है। अ, कट ऑफ डेट याद रखनी है जो कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014। ओके, इससे पहले आए हुए जो भी, अ, माइनॉरिटीज होंगे जो रिलीजियसली परसिक्यूटेड होंगे फ्रॉम अफगानिस्तान, बांग्लादेश एंड पाकिस्तान, उनको इंडियन सिटीजनशिप दे दी जाएगी। और इसके लिए जो सिटीजनशिप एक्ट 1955 है उसमें बदलाव किया गया है। ये जो एक्ट है वो कहाँ कहाँ पे अप्लाई होगा और कहाँ कहाँ पे अप्लाई नहीं होगा वो भी हमने पिछली बार देखा था। तो जो नॉर्थ ईस्ट के जो मोस्ट प्रोबेबली जो स्टेट है, आसाम, त्रिपुरा, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, उनके काफी सारे एरियाज में जो कि सिक्स्थ स्केड्यूल में जिनको जगह दी गई है, सिक्स्थ स्केड्यूल में जिनका रिकॉग्निशन है, वहां पे सीएए अप्लाई नहीं होगा। इसका क्या मतलब है कि जिन जिन नागरिकों को भारत का नागरिक बनाया जाएगा, ओके, जो भी पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आई हुई जो माइनॉरिटी है उनको भारत का नागरिक बनाया जाता है, वो लोग इन जगहों पे जाकर सेटल नहीं हो सकते। Okay, this areas are banned for them. तो ऐसे कौन से कौन से एरियाज है? ऐसे एरियाज है Assam, Meghalaya, Mizoram, Tripura included in this sixth schedule to the constitution. और साथ में आपको ये भी याद रखना है कि मणिपुर को भी अब इनर लाइन परमिट के अंडर लाया गया है। सेम डे एक गैजेट नोटिफिकेशन आया था जिस दिन ये बिल राज्यसभा में लाया गया, और उसी साथ साथ मणिपुर जो कि अब तक इनर लाइन परमिट में नहीं था उसको भी इनर लाइन परमिट में अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड की तरह लाया गया है। मतलब क्या है इसका इनर लाइन परमिट का कि कुछ कुछ जगह जो है अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड और, अ, मणिपुर की, वहां पे जाने के लिए आपको लोकल गवर्नमेंट की स्पेशल परमिशन लगेगी। क्यों? क्योंकि those areas are sensitive zones, okay, uh, culturally, uh, tribal areas है, इसीलिए वहां पे बाहर की जो एक्सटर्नल पब्लिक है उनको जाने के लिए, uh, स्टेट गवर्नमेंट की स्पेशल परमिशन चाहिए होगी।
तो जो सारी कंसर्न थी वो भी हमने पिछली बार बात कर ली थी, जो सारे विरोध हो रहा है इस बिल को लेकर वो सारी चीज़ हमने पिछली बार देख ली थी। आ, कुछ लोगों ने मुझे बताया कि भाई उन लोगों को एनआरसी में समझ नहीं आया है। ठीक है भाई, देखिए एनआरसी क्या है, नाम से ही पता चल रहा है कि it is a national register of citizen. अब पहली बार जो ये नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन है उसका ख्याल आया 1951 में। और जैसे आपका क्लास का या स्कूल का जो रजिस्टर होता है कि अगर मान लीजिए कि सेवेंथ ए में अगर 30 बच्चे पढ़ रहे हो तो क्लास टीचर के पास एक रजिस्टर होगा जिसमें क्या-क्या लिखा होगा, आपका जीआर नंबर लिखा होगा, आपका रोल नंबर लिखा होगा, आपका रिलीजन लिखा होगा, फैमिली डिटेल्स, वो सारी चीजें आपके रजिस्टर में लिखी होगी। तो सेम वैसा ही register but on a larger scale पूरे कंट्री के लिए बनाया जाएगा और वो लास्ट टाइम बना था 1951 में। आज तक पूरे कंट्री के लिए सिर्फ एक ही बार ऐसा एनआरसी बना है और वो हुआ था 1951 में। उसके बाद 2019 में आसाम में एनआरसी लाया गया। अब आसाम में ही एनआरसी क्यों लाया गया, आपको ये सवाल उठना चाहिए। तो हमें जाना पड़ेगा बांग्लादेश और पाकिस्तान के बाइफर्गेशन में। ओके, जब बांग्लादेश क्रिएट हुआ था तो बांग्लादेश क्रिएट हुआ था इन 1971 जब उनका पार्टीशन हुआ। पहले वो ईस्ट पाकिस्तान के तौर पर जाना जाता था, 71 में वो नया कंट्री बना और उसको नाम दिया गया बांग्लादेश। अब जब नया कंट्री बना तो काफी सारे लोग ने क्रॉस बॉर्डर माइग्रेशन किया और बांग्लादेश से अगर मुझे क्रॉस बॉर्डर माइग्रेशन करना है तो सबसे नजदीक कौन सा कंट्री होगा मेरे लिए जो कि इजीएस्ट मुझे जॉब दे पाएगा, अच्छी शिक्षा दे पाएगा मेरे फैमिली को, वहां पे मुझे ज्यादा पैसा मिल सकेगा, तो वैसा कंट्री है इंडिया। तो बांग्लादेश से काफी सारे लोग माइग्रेट करके कहाँ पे आ गए, इंडिया में आ गए। और इंडिया में भी सबसे ज्यादा वो लोग अगर सेटल हुए किसी स्टेट में तो वो लोग सेटल हुए आसाम स्टेट में। तो 71 के बाद कुछ सालों में ही आसाम के लोगों को लगा कि भाई यहाँ पे जो बाहरी लोग हैं उनकी जो पॉपुलेशन है वो काफी ज्यादा हो चुकी है और इसी की वजह से धीरे-धीरे वहां पे ये डिमांड स्टार्ट हुई कि भाई जो इलीगल माइग्रेंट है, जो इलीगल बांग्लादेश, बांग्लादेशी जो है, जो बांग्लादेश से आए हैं आफ्टर 71, उनको वापस भेजा जाए, उनको आसाम से बाहर निकाला जाए। और ये जो डिमांड है वो धीरे-धीरे ऑफिशियली ये डिमांड स्टार्ट हुई पॉलिटिकली फ्रॉम 1979। अब जैसे 1979 में ये स्टार्ट हुआ तो तब की जो द देन इंडियन गवर्नमेंट थी उन्होंने कुछ खास ध्यान दिया नहीं आसाम स्टेट पे, राइट। बट धीरे-धीरे क्या होने लगा कि ये जो पूरी लड़ाई थी, जो पूरी मूवमेंट थी, वो हिंसक होने लगी। ओके, उसमें वायोलेंट का भी एक जो कंट्रीब्यूशन था वो धीरे धीरे क्या हुआ, बढ़ने लगा। और उसके उस वायोलेंट वायोलेंस को ध्यान में रखकर उस टाइम के जो प्राइम मिनिस्टर थे हमारे राजीव गांधी, उनकी गवर्नमेंट ने ऑल आसाम स्टूडेंट यूनियन, जिसको आसू के नाम से जाना जाता है, उनके जो रिप्रेजेंटेटिव थे उनके साथ एक समझौता किया इन 1985। तो देखिए छह साल के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये ध्यान में आया कि भाई आसाम में कुछ तो दंगा फसाद हो रहा है, अब हमें वहाँ पे भी ध्यान देने की जरूरत है। 1985 में जो अग्रीमेंट साइन हुआ between Indian government and all Assam student union, उसको नाम दिया गया Assam Accord. The movement culminated in the signing of the Assam Accord in 1985। अब इसमें यह कहा गया कि भाई 25 मार्च 1971 के बाद जो भी इंडिया में आया है बांग्लादेश से, जिनके पास वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं है, वीजा नहीं थे और जो भारत का नागरिक नहीं है, उन सबको क्या किया जाएगा, इलीगल माइग्रेंट करार कर दिया जाएगा। उनको बोल दिया जाएगा कि भाई you are an illegal migrant, you have to go back to your original country, जो कि था बांग्लादेश, राइट। और तब से उसी असम एकॉर्ड में और एक ये बात की गई कि भाई असम एकॉर्ड साइन ही इसलिए किया गया ताकि एक बेस बनाया जा सके to deport the illegal Bangladeshis. और उसी में दोबारा एनआरसी की बात की गई कि हाँ भाई आने वाले आ, सालों में, और उसमें तो ये बात कही गई थी कि हर पाँच साल में एक बार नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन बनेगा। क्यों हर पाँच साल में? ताकि हर पाँच साल में पता चल जाए कि भाई बाहर से कोई आके रह रहा है इंडिया में या नहीं रह रहा है। ओके, अगर रह रहा है तो वो मैक्सिमम पाँच साल के टाइम के लिए इंडिया में रह पाएगा, उससे ज्यादा टाइम वो इंडिया में नहीं रह पाएगा। But due to several political reasons, okay, vote bank की राजनीति और इन सारी चीजों की वजह से आसाम में 2019 तक एनआरसी नहीं हो पाया। और वापस धीरे धीरे वहाँ पे मांग उठ रही थी कि भाई इतने सारे बांग्लादेशी इंडिया में घुस चुके हैं, वो उसको अपना वैलिड घर बना चुके हैं, तो अब सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ सोचना चाहिए। और जब ये नई गवर्नमेंट आई तो दे गो बैक टू 1985, उन्होंने राजीव गांधी का जो डॉक्यूमेंट था उसको उठाया और बोला कि भाई जो भी लोग इलीगली आसाम में आए हैं बांग्लादेश से, उन लोगों को अपने कंट्री में वापस जाना पड़ेगा। और इसीलिए सिर्फ आसाम में सुप्रीम कोर्ट ने मंजूरी दी टू परफॉर्म दी एनआरसी। और 31 अगस्त 2019 को जो फाइनल रजिस्टर बना उसमें यह पता चला कि भाई ऐसे 19 लाख लोग हैं जो जिनके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स नहीं है to prove that they are Indian citizen. इसका ये मतलब हुआ कि 19 लाख लोग ऐसे हैं आसाम में जो बांग्लादेश से आए हुए हैं इलीगली, ओके, जिनके या तो वीजा एक्सपायर हो चुके हैं या जो, जो तो क्रॉस बॉर्डर माइग्रेशन के थ्रू इंडिया में आ चुके हैं। तो इन लोगों को अब छह महीने का समय दिया गया है कि भाई आप अपनी फॉरेन ट्राइब्यूनल सेटअप की गई है आसाम में, 200 से ज्यादा फॉरेन ट्राइब्यूनल सेटअप की गई है, क्योंकि देर आर सेवरल रिपोर्ट्स के भाई जो जिनके पेरेंट्स ने आर्मी में या पॉलिटिक्स में अपना योगदान दिया है उन लोगों के रिलेटिव्स के नाम भी आपको एनआरसी से बाहर रहते हुए दिखे हैं। तो कुछ तो गड़बड़ी एनआरसी में हुई है, ऐसा उन लोगों का कहना है। तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि भाई आपको फॉरेन ट्राइब्यूनल में जाइए, आप फॉरेन ट्राइब्यूनल में अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करवाइए। अगर फॉरेन ट्राइब्यूनल ये बोलती है कि भाई your documents are not valid and you are not an Indian citizen, then you go back to your country, तभी आपको डिपोर्ट किया जाएगा, अदरवाइज आपको डिपोर्ट नहीं किया जाएगा। तो उसके लिए काफी सारी फॉरेन ट्रिब्यूनल्स का जो काम है वो अभी प्रोसेस में है। वो 2020 के एंड तक हमें जो फाइनल नंबर है कि भाई कितने इलीगल माइग्रेंट है जो कि आसाम में एज ऑफ नाउ रह रहे हैं, वो हमें 2020 के अंत तक पता चलेगा जब फाइनल, जब फॉरेन ट्रिब्यूनल का जो फाइनल नंबर्स है वो आएँगे। ओके, चलिए, तो I hope now it is clear NRC in Assam. आज जो हमारा पहला बिल है वो है हमारा central Sanskrit university bill. Okay, और इसको लाया गया है ministry of human resource and development की तरफ से, जिनके हमारे जो यूनियन मिनिस्टर है वो है रमेश पोखरियाल निशंक। ये बिल इंट्रोड्यूस हुआ लोकसभा में इलेवेंथ दिसंबर को, इलेवेंथ दिसंबर 2019 को, और लोकसभा से पास हुआ ये बिल ट्वेल्थ दिसंबर 2019 को। राज्यसभा से ये बिल पास हुआ 16 मार्च 2020 को। देखिए, जो हमारा लॉकडाउन स्टार्ट हुआ उसके कुछ ही दिन पहले की ये बात है। ओके, सिक्सटीन्थ मार्च 2020 को राज्यसभा से ये बिल पास हो गया। अब है क्या ये संस्कृत यूनिवर्सिटीज बिल? तो the central Sanskrit universities bill 2019 was introduced in Lok Sabha by the Minister of Human Resource Development, Mister Ramesh Pokhriyal, जिसको निशंक के नाम से भी जाना जाता है, on December 11, 2019. Presently there are three deemed to be Sanskrit universities. तो ये तीन जो यूनिवर्सिटीज है, या तो वो नई यूनिवर्सिटीज है या तो कोई जो पुरानी यूनिवर्सिटी है उसमें उसको कन्वर्ट किया जाएगा in Sanskrit universities to promote Sanskrit language and to provide degrees in Sanskrit language. तो पहली ऐसी जो यूनिवर्सिटी है उसका नाम है राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान न्यू दिल्ली। आपको ये तीनों के नाम याद रखने हैं, आ, किसी भी फॉर्म में एग्जाम में आपको ये पूछा जा सकता है। जो सेकेंड पार्ट है वो है श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ न्यू दिल्ली। एंड जो थर्ड जो ऐसी यूनिवर्सिटी है वो है Rashtriya Sanskrit Vidyapeeth Tirupati. The bill seeks to convert these into central Sanskrit universities. तो इन तीनों जो यूनिवर्सिटीज है उनको सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटीज में कन्वर्ट कर दिया जाएगा।
क्यों जरूरत पड़ी ऐसी? Establishment of the universities. The bill seeks to convert the three deemed to be universities into central universities. The universities will disseminate and advance tech knowledge for promotion of Sanskrit. Okay, धीरे धीरे संस्कृत का प्रमोशन किया जाएगा। Second, make special provisions for integrated courses in humanities, social science and science, जो कि पढ़ाए जाएँगे संस्कृत लैंग्वेज में। तो ऐसे स्पेशलाइज्ड कोर्स रेडी किए जाएँगे ताकि जिन लोगों को ह्यूमैनिटीज, सोशल साइंस और साइंस जैसे सब्जेक्ट अगर संस्कृत लैंग्वेज में पढ़ने हो तो उन लोगों के लिए ऑप्शन अवेलेबल होगा from now on. Train manpower for the overall development and preservation of Sanskrit and allied subjects. अब देखिए क्यों ये जरूरी है संस्कृत को बचा के रखना। तो जब साइंटिस्ट ने जब सुपर कंप्यूटर बनाने की बात चली दुनिया में तो काफी सारी लैंग्वेजेस को कंसिडरेशन में लिया गया। ओके, और फिल्टर करते करते जनरली पहला प्रेफरेंस दिया गया इंग्लिश को, बट इंग्लिश जो लैंग्वेज है वो प्रोनाउंसिएशन का जो फर्क है वो नहीं समझ सकती। मान लीजिए जैसे मैं बोलता हूँ टू, तो टू जब मैं बोलूँगा तो two T O two has a different meaning and T double O two has a different meaning. तो जब सुपर कंप्यूटर बनाने की बात चल रही है तो वो सुपर कंप्यूटर मेरी स्पीच में जो फर्क है शब्द का वो नहीं समझ सकता, राइट। ऐसा ही और एक एग्जांपल अगर मैं आपको दूं, no, K N O W is also no and N O is also no. तो सुपर कंप्यूटर इसको कैसे डिफाइन करेगा कि भाई जो मेरे सामने वाला जो इंसान जो ये बोल रहा है, जो मेरे में डेटा फीड कर रहा है, वो कौन से नो के लिए मुझे गाइडेंस दे रहा है। तो वहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज फेल हो गई और तब ये पता चला कि भाई Sanskrit is the most scientific language. ठीक है, संस्कृत में ऐसे काफी सारी डिवीजन है, ऐसे काफी सारे बाइफर्गेशन है जिससे कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर्स में वो इजीली फीड की जा सकती है। ओके, तो आने वाले सालों में ऐसी जब डिमांड उठेगी उसकी वजह से ये संस्कृत लैंग्वेज को धीरे धीरे क्या किया जा रहा है, प्रमोट किया जा रहा है। फंक्शंस ऑफ द यूनिवर्सिटी कैसे काम करेंगे? Key powers and functions of the university include prescribing courses of study and conducting training programs, granting degrees, diplomas and certificates, providing facilities through a distance education system, conferring autonomous status on a college or an institution and provide instructions for education in Sanskrit and allied subjects. मान लीजिए देखिए दुनिया की काफी सारी यूनिवर्सिटीज है जहाँ पे हिंदी और संस्कृत का नॉलेज दिया जा रहा है, बट हम भारत में धीरे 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 उसको छोड़ रहे थे। तो गवर्नमेंट ये नहीं चाहती कि भाई हमारी जो अच्छी चीजें हैं उसको पूरी दुनिया फायदा उठाए और हम उससे वंचित रह जाए। तो ये एक सोल पर्पज है दिस नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट का कि भाई संस्कृत लैंग्वेज आने वाले सालों में लुप्त नहीं हो जानी चाहिए, इंस्टिंक्ट नहीं हो जानी चाहिए, वो रहनी चाहिए। ओके, तो इसीलिए ये जो पूरा जो बिल है उसको ऑफिशियली पार्लियामेंट से पास किया गया है। ओके, सो आपको जस्ट इसमें जो तीन जो यूनिवर्सिटीज के नाम थे वो आपको अच्छी तरीके से याद रखने हैं। ओके, और ये आ, कौन से डिपार्टमेंट के अंडर ये काम करेगा वो भी आपको याद रखना है। एचआरडी मिनिस्ट्री के अंडर ये पूरा जो सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटीज है वो काम करेगी। ओके, चलिए नेक्स्ट जो आपका बिल है वो है द डायरेक्ट टैक्स विवाद से विश्वास बिल 2020। अब देखिए नाम से ही पता चलता है कि भाई कुछ तो विवाद हुआ था, उसको हटाकर हमें कहाँ तक जाना है, उसको बाईपास करके हमें जाना है विश्वास तक। तो क्या है ये बिल? अब देखिए इंडिया में टैक्स चोरी करना कोई नई बात नहीं है, राइट। और एक रिपोर्ट के हिसाब से एज ऑफ नाउ, ओके, 2020 की रिपोर्ट के हिसाब से लगभग 9 लाख करोड़ जितने रुपए टैक्स पेयर के पास से गवर्नमेंट को लेने हैं। ओके, गवर्नमेंट अभी इतना लोगों को उधार देके रखी है कि भाई हाँ चलो आपने इतनी टैक्स चोरी की है, और वो आंकड़ा है 9 लाख करोड़ रुपए का। अब जो हालत अभी हमारी इकोनॉमी की चल रही है, थोड़ी डाउन चल रही है, थोड़ा काफी सारा हमें स्लो डाउन देखने को मिला है ड्यू टू जीएसटी एंड डीमोनेटाइजेशन, तो उसकी वजह से मार्केट में एक डर सा फैल गया है कि भाई हम कुछ नया स्टार्ट करेंगे तो गवर्नमेंट उस पे आके काफी सारे जो स्ट्रिक्ट रूल्स है वो लगा देगी और हम अच्छे से ब्लैक में, ब्लैक मार्केट में हम हमारा बिजनेस नहीं कर पाएँगे। इसीलिए मार्केट में क्या हो गया है कि जो रोलिंग होना चाहिए, जो पैसों की लिक्विडिटी होनी चाहिए, मनी लिक्विडिटी जो होनी चाहिए, वो क्या हो गई है, कम हो गई है। और इसकी वजह से जो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होना चाहिए, जो मैन्युफैक्चरिंग बढ़ना चाहिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बढ़ना चाहिए, वो सारी चीजों पर बड़ा बुरा असर पड़ा है। अब गवर्नमेंट को तो किसी तरह लोगों को विश्वास में लेना है, ट्रस्ट में लेना है कि भाई this government is working for you, right, कि ये भाई ये गवर्नमेंट आप ही के लिए काम कर रही है। और गवर्नमेंट को पॉजिटिव एटीट्यूड दिखाना पड़ेगा टुवर्ड्स दी बिजनेस कम्युनिटी के जो लोग सबसे ज्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करते हैं हमारे देश में, तो उनके लिए ये बिल लाया गया है। अब ये बिल क्या है, अगर मैं लेमन लैंग्वेज में आपको बता दूँ, then we will go to the theory. तो गवर्नमेंट में इसने, गवर्नमेंट ने इस बिल में ड्राफ्ट में ये कहा है कि भाई आज तक की आप, आपकी जितनी भी टैक्स चोरी है, अगर आप वॉलेंटरीली वो सारा टैक्स गवर्नमेंट को पे कर देते हो तो आपके ऊपर जितने भी लीगल एक्शंस गवर्नमेंट ने लगाए हैं या गवर्नमेंट फ्यूचर में लगा सकती थी, अगर आप टैक्स चोरी करोगे तो गवर्नमेंट आपको ऐसे तो छोड़ेगी नहीं, but if you pay all your due taxes voluntarily, then वो सारे क्रिमिनल चार्जेस, वो सारे लीगल जो पेंडिंग केसेस है आपके ऊपर रिगार्डिंग द टैक्स इन्वेजन, वो उसको क्या कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा और फ्यूचर में उस केस को लेकर आपको है परेशान नहीं किया जाएगा।
ओके, तो ये चीज गवर्नमेंट बेसिकली इस बिल से करना चाहती है। अब गवर्नमेंट क्यों ऐसा करना चाहती है? क्योंकि गवर्नमेंट को अभी पैसों की जरूरत है। As of now government do not have the liquidity. अगर गवर्नमेंट को नए नए प्रोजेक्ट स्टार्ट करने होंगे तो गवर्नमेंट को अपने हाथ में पैसा चाहिए होगा। अब जब गवर्नमेंट 100 रुपया खर्चा कर रही है बट सामने लोग टैक्स चोरी करके गवर्नमेंट को 20 रुपया ही अगर पे कर रहे हैं तो वो जो 80 रुपये का जो गैप हुआ वो गवर्नमेंट कैसे फिल करेगी? तो उसको फिल करने के लिए गवर्नमेंट ने ये बीच का एक, अ, नपातुला रास्ता निकाला है। तो ये बिल पेश किया गया from the finance ministry. Okay, finance ministry ने ये बिल पे-, पेश किया, क्यों? क्योंकि फाइनेंस मिनिस्ट्री, अ, डील करती है टैक्सेस के साथ। इसको इंट्रोड्यूस किया गया फिफ्थ फरवरी 2020 को लोकसभा में। 4 मार्च को आफ्टर अ लॉन्ग डिस्कशन ये पास हुआ लोकसभा से और 13 मार्च को ये पास हुआ राज्यसभा से। और देखिए ये जो बिल है वो डायरेक्ट टैक्स को, अ, अप्लाई हो रहा है, ये भी आपको याद रखना है। डायरेक्ट टैक्स क्या हो गया आपका? Income tax and corporate tax. तो ये उसी को सिर्फ, अ, लागू हो रहा है, नॉट दी अदर टैक्स। जो इनडायरेक्ट टैक्स है आपके, अ, जैसे रेवेन्यू या रोड टैक्स या वाटर टैक्स, उस कोई प्रकार के टैक्स पे ये लागू नहीं होता है। ओके, द डायरेक्ट टैक्स विवाद से विश्वास bill 2020 was introduced in Lok Sabha by Minister of Finance Mrs. Nirmala Sitharaman on 5th of February 2020. The bill provides a mechanism for resolution of pending tax disputes related to income tax and corporation tax. Appellant क्या होगा इसके लिए? The bill defines, defines an appellant as the income tax authority or the person or both whose appeal is pending before any appellate from as on 31st January 2020. तो 31 जनवरी 2020 की डेट में अगर आप टैक्स चोरी के कोई भी केस अगर आपको लगा है तो आपको ये बिल अप्लाई होगा। You will fall under the criteria of this bill. Okay, this appellate forums are the Supreme Court, the High Courts, the Income Tax Appellate Tribunals and the Commissioner Appeals. तो जो टैक्स इनकम टैक्स के कमिश्नर होंगे वो इसके अंदर आ जाएँगे। ओके, तो वो इसके बारे में डिसीजन ले सकेंगे, सुनवाई कर सकेंगे, etcetera etcetera. Disputes relating to payable before March 31st 2020, अगर 31 मार्च से पहले मैं पूरा जो मेरा डिस्प्यूटेड टैक्स है उसको अगर मैं पे कर देता हूं तो मुझे थोड़े बहुत एडिशनल चार्जेस के साथ ही पूरा पैसा मुझे भर देना है, सारे लीगल केसेस हट जाएँगे।
पेमेंट ऑफ टैक्स कैसे होगा? अमाउंट ऑफ डिस्प्यूटेड टैक्स पूरा भर देना है मुझे जो 31 मार्च से पहले का था। 10% of the amount of disputed tax और interest and penalty relating to that tax whichever is lower. तो पूरे जो अमाउंट के साथ डिस्प्यूटेड टैक्स का जो अमाउंट है, अगर मैं 31 मार्च के बाद वो बिल पेमेंट करता हूँ, ड्यू पेमेंट अगर मेरा भरता हूँ, तो मुझे पेनल्टी भरनी पड़ेगी। वो पेनल्टी दो ऑप्शन है उसके पास, या तो वो डिस्प्यूटेड टैक्स का 10% होगा, या तो interest and penalty relating to that tax whichever is lower. तो दोनों में से जो कम होगा वो ड्यू टैक्स के साथ मुझे भर देना है। Okay, payment of fee, interest और penalty 25% of the amount under such dispute and another 5% of the amount under such dispute. तो अगर 31 मार्च 2020 के बाद में अगर पेमेंट करता हूं तो मुझे और 5%, अ, पेमेंट ऑफ फी, इंटरेस्ट और पेनल्टी भरनी पड़ेगी। जो पेनल्टी आपको यहाँ पे दी गई है ना, तो वो भी इसी एक्ट में दी गई है कि भाई वो कैसे डिसाइड होगी, तो वो डिसाइड होगी इस हिसाब से। अगर 31 मार्च से पहले भरते हो तो इस हिसाब से डिसाइड होगी, अगर 31 मार्च 2020 के बाद आपका अगर ड्यू टैक्स भरा जाता है तो आपका जो पेनल्टी और, अ, इंटरेस्ट रेट होगा वो 5% के बेसिस पे अनदर 5%, ओके, एडिशनल 5%, 25% प्लस 5% के बेसिस पे डिसाइड किया जाएगा। तो इन शॉर्ट अगर मैं सारा जो मेरा ड्यू टैक्स है वो अगर 31 मार्च से पहले भर देता हूं तो मुझे कम से कम पेनल्टी भरनी पड़ेगी और मेरे, मेरे ऊपर सारे लीगल केसेस हट जाएंगे। आफ्टर 31 मार्च 2020 अगर मैं भरता हूं और इसको पीरियड दिया गया है जून तक, ओके, 30 जून तक इसका पीरियड दिया गया है कि 30 जून तक आप, अ, ये अपना जो अमाउंट है वो भर सकते हो, तो मुझे थोड़ा बहुत ज्यादा पेनल्टी भरना पड़ेगा। जो ड्यू टैक्स है वो तो भरना ही पड़ेगा और थोड़ा बहुत ज्यादा पेनल्टी एंड इंटरेस्ट रेट भरना पड़ेगा। ऑब्जेक्टिव क्या है इस बिल का? The bill provides a mechanism for resolution of pending tax dispute. देखिए, this is the main objective related to direct taxes, income tax and corporate tax in simple and speedy manner. Reduce litigation. According to the finance ministry, at present there are 4.83 lakh pending direct tax cases worth rupees 9 lakh crore in the courts. मतलब क्या है कि 9 लाख करोड़ रुपए लोगों ने गवर्नमेंट को नहीं दिए है किसी ना किसी तरह। Through this scheme the government wants to recover this money in a swift and simple way, ताकि लोगों को ऐसा भी ना लगे कि गवर्नमेंट हमारे पास से पैसा लूट रही है। Okay, addressing revenue shortfall, the government is witnessing a big shortfall in revenues, especially tax revenues. Hence, increasing revenues is one of the priorities of the government. Direct tax collections have been lower than their budget targets due to overall economic slowdown and a cut in corporate tax in September 2019. तो इन सारी चीजों की वजह से जो रेवेन्यू आना चाहिए गवर्नमेंट के पास, मैंने बताया ना आपको 100 रुपए और 20 रुपए का जो एग्जाम्पल दिया, वो गैप गवर्नमेंट फिल करना चाहती है ताकि गवर्नमेंट को कम से कम नुकसान हो।
मैकेनिज्म क्या होगा? In case of payment of tax, a taxpayer would be required to pay only the amount of the disputed tax and will get complete waiver of interest, penalty, prosecution provided he she pays by 31st March 2020. अगर 31st मार्च 2020 तक मैं पेमेंट करता हूँ तो मुझे कोई पेनल्टी नहीं भरनी है, कोई केसेस मेरे ऊपर जो भी प्रोसिक्यूशन चल रहा है वो सारा क्या हो जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा। But if the tax arrears related to disputed interest or penalty only, then 25% of disputed penalty or interest will have to be paid. Those who avail this scheme after 31st March 2020 will have to pay some additional amount. However, the scheme will remain open till 30 June 2020. देखिए, after COVID-19 situation most probably आने वाले कुछ दिनों में स्कीम को क्या कर दिया जाएगा, बढ़ा दिया जाएगा। अगर बढ़ा दिया जाएगा, I will provide you an update, you just need to keep that in mind. Okay, चलिए, तो ये था हमारा विवाद से विश्वास बिल। नेक्स्ट बिल जो है हमारा वो है the medical termination of pregnancy amendment bill 2020, और ये लाया गया है ministry of health and family welfare की तरफ से। ये लोकसभा में इंट्रोड्यूस हुआ था सेकेंड ऑफ मार्च को और लोकसभा में पास हुआ था सेवनटीन्थ मार्च 2020 को। अभी तक ये राज्यसभा से पास नहीं हुआ है। तो जो, अ, 20 वीक का जो टर्मिनेशन वीडियो था, प्रेगनेंसी टर्मिनेशन वीडियो, उसको बढ़ाकर 24 वीक्स कर दिया गया है। The Union Cabinet has approved changes to the Medical Termination of Pregnancy Act 1971 in order to increase the upper limit for termination of a pregnancy from 20 weeks to 24 weeks. Okay? और इसमें काफी सारे और चेंजेस भी किए गए हैं। तो प्रेजेंट अबॉर्शन जो लॉ, लॉ है वो क्या है, तो प्रेजेंट अबॉर्शन लॉ प्रोवाइड करवाता है legal abortion up to 20 weeks. Okay, if an unwanted pregnancy has proceeded beyond 20 weeks, women have to approach a medical board and court to seek permission for termination, which is extremely difficult and cumbersome process. तो 20 वीक्स तक अगर अबॉर्शन करवाना है तो that is completely, uh, legal and आपको किसी भी परमिशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप, uh, वॉलेंटरीली जाकर उसको आप टर्मिनेट करवा सकते हो। बट आफ्टर 20 वीक्स अगर if you want to, uh, terminate the pregnancy, then you have, then you have to approach medical board and courts. Okay, according to section 3 clause 2 of the MTP Act 1971, a pregnancy may be terminated by a registered medical practitioner where the length of the pregnancy does not exceed 12 weeks or where the length of pregnancy exceeded 12 weeks but does not exceed 20 weeks. तो 12 से 20 हफ्तों तक आप इजीली प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करवा सकते हो। In this case, the abortion, Will take place if not less than two registered medical practitioners are of opinion that the continuance of the pregnancy would involve a risk of the life of the pregnant woman, or there is a substantial risk that if the child is born, it would suffer from a physical or mental abnormalities to be seriously handicapped. तो इन सिचुएशन में उसको टर्मिनेट करवाना क्या है, लीगल है। इश्यू क्या होगा, the law does not accommodate non medical concerns over the economic cost of raising a child, effect on career decisions और एनी अदर पर्सनल कंसिडरेशन। तो अब तक का जो लॉ था वो इन सारे नॉन टेंजिबल चीजों को मेजर नहीं करता था। The law says for minors, written consent from guardian is required and for unmarried women cannot cite contraceptive failure as a reason for abortion. तो अब तक ये चीजें दी गई थी। अब जो नया बिल आया है उसमें क्या प्रोविजन दिया गया है, तो उसमें क्या किया गया है, requirement of opinion of one, दो की जगह एक ही मेडिकल जो प्रैक्टिशनर है उसका ओपिनियन, अ, रिक्वायर होगा for termination of pregnancy up to 20 weeks of gestation. Requirement of opinion of two registered medical practitioners for termination of pregnancy of 20 to 24 weeks. तो अब जो नए जो बिल है उसमें 24 वीक तक आप इजीली प्रेगनेंसी टर्मिनेट करवा सकोगे। Increase the upper gestation limit from 20 to 24 weeks for survivor of rape, victims of incest and other vulnerable women including minor girls. Okay, कुछ कुछ लड़कियां ऐसी होती है कि जो मेंटली इल होगी बट वो प्रेगनेंसी किसी तरह कैच कर लेती है, तो उन केसेस में भी उनको इजीली, अ, टर्मिनेट करवा दिया जाएगा। For unmarried woman the bill seeks to relax the contraceptive failure condition. Earlier one married woman, only married woman or her husband were allowed to medically terminate the pregnancy, but the bill proposes the same for any woman or her partner. Okay, चलिए, तो ये था आपका मेडिकल टर्मिनेशन बिल। दूसरा एक important topic for any of your bank, uh, exams वो है amalgamation of national bank. Uh, economy की जो हालत थी और बैंक में जिस तरीके से काफी सारे, uh, फ्रॉड सामने आ रहे थे, उसको ध्यान में रखते हुए, अ, फिनेंस मिनिस्ट्री ने एक बड़ा कदम उठाया कि जितनी भी नेशनल बैंक्स थी, 10 जितनी नेशनल बैंक को एक दूसरे के साथ मर्ज करके 4 बैंक में कन्वर्ट कर दिया गया है। ओके, तो वो कौन सी कौन सी बैंक है उसके बारे में हम देखेंगे और उसके क्या रीजन थे वो हम देखेंगे। तो देखिए, कौन पहले 3 बैंक जो है वो है पंजाब नेशनल बैंक, उसका तो काफी बड़ा घोटाला सामने आया था, Oriental Bank of Commerce and United Bank of India. इन 3 जो नेशनल बैंक्स थी उनको एक ही बैंक में कन्वर्ट कर दिया गया है और जो अब जो फाइनल बैंक होगी वो कौन सी होगी, पंजाब नेशनल बैंक। ये आपको पेयर्स में पूछा जा सकता है एग्जाम में, सो प्लीज, uh, बी अटेंटिव हियर। दूसरी जो पेयर है वो है केनरा बैंक और सिंडिकेट बैंक को मर्ज करके केनरा बैंक में कन्वर्ट कर दिया गया है। तीसरा जो पैर है that is Union Bank of India, Andhra Bank and Corporation Bank, उसको मर्ज करके कर दिया गया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। एंड चौथा जो है वो है इंडियन बैंक और इलाहाबाद बैंक को कन्वर्ट कर दिया गया है इन दी इंडियन बैंक। तो 10 जितनी बैंकों को मर्ज करके 4 बैंकों में कन्वर्ट कर दिया गया है। Uh, now the total number of public sector banks after consolidation has come down to 12 from 27. तो हमारे पास टोटल पूरे देश में 27 जितनी पब्लिक सेक्टर बैंक थी, उसके बदले अब कितनी पब्लिक सेक्टर बैंक हो गई है, 12 पब्लिक सेक्टर बैंक हो गई है। विजया बैंक एंड देना बैंक को भी पिछले ही साल मर्ज किया गया था, जो अफेक्ट किया था 1 अप्रैल 2019 से, और ये जो पूरा मर्जर है वो आपका अफेक्ट हो रहा है 1 अप्रैल 2020 से। ओके, तो ये चीज आपको याद रखनी है, 1 अप्रैल 2020 से इसका जो, अ, मर्जर है वो अफेक्ट, इफेक्टिव हो रहा है। जो उसका अनाउंस, अनाउंसमेंट है वो ऑलरेडी 2019 में हो चुका था। Okay, State Bank of India absorbed 5 of its associate and Bharatiya Mahila Bank in 2017। तो ये जो टोटल 6 जितनी जो बैंक्स थी उसको जोड़ दिया गया था एसबीआई में। After entire merger exercise, the next generation public sector banks of India, India can now be ranked according to their business size as follows. तो सबसे बड़ी पब्लिक सेक्टर बैंक कौन सी हो जाएगी after the merger take place, meaning after 1 April 2020, वो हो जाएगी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। देखिए ये जो लिस्ट है that is only for public sector banks, इसमें प्राइवेट बैंक्स नहीं है। आईसीआईसीआई या तो, अ, एक्सिस बैंक या एचडीएफसी बैंक, उन लोगों का यहाँ पे, अ, जिक्र आपको देखने को नहीं मिलेगा because those are private banks. तो ये पूरी आपको लिस्ट दी गई है। State Bank is the largest bank and Punjab and Sind Bank is the 12th largest bank. तो just go, uh, once through this entire list. Okay, मैंने आपको पूरी लिस्ट नंबर वाइज दी हुई है। ओके, चलिए बेनिफिट क्या था इस मर्जर का? The consolidation of PSBs help in strengthening its presence globally, nationally and regionally. तो जो पूरा जो, अ, एडमिनिस्ट्रेशन होता है वो अलग-अलग बैंकों का अलग-अलग होगा और काफी सारी दिक्कतें हो सकती है उसमें। अगर उसको मर्ज कर दिया जाएगा तो एडमिनिस्ट्रेटिव क्या हो जाएगा, इजी हो जाएगा, और जो बिज-, टोटल जो बिजनेस साइज है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। The government's intention is not just to give capital but also to give good governance. Hence, post consolidation, boards will be given the flexibility to introduce the chief general manager level as per business needs. They will also recruit chief risk officer at market linked composition to attract the best talent. Efficiency भी बढ़ेगी इससे।
It has the potential to reduce the operational cost due to the presence of shared overlapping networks, right. अब ये कुछ काम ऐसा था जो ओवरलैप हो रहा था, तो उस ओवरलैप होते हुए काम के लिए दो बैंकों को तो अलग-अलग रिसोर्सेज को सैलरी देनी पड़ रही थी और इससे एफिशिएंसी मिल नहीं रही थी। अब एक ही बंदा अगर काम करेगा तो उससे एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। And these enhanced operational efficiency will reduce the lending cost of the banks. और धीरे-धीरे जो देखिए जनरली आप देखते हो कि जो प्राइवेट बैंक्स होते हैं उनके जो टेक्नोलॉजिकल जो सपोर्ट होता है वो ज़्यादा बेहतर होता है विथ कंपैरिजन टू, uh, पीएसबीज। तो अगर ऐसे पीएसबीज को अच्छा कैपिटल दे दिया जाए तो वो लोग भी मार्केट में अच्छी तरह के अच्छी तरीके से टिक पाएँगे और अपने कस्टमर्स को अच्छी ज़्यादा टेक्निकल सर्विस वो लोग दे पाएँगे। ओके, तो आने वाले टाइम में हमें काफ़ी सारी ऐसी जो ये हमने आगे बैंक्स की बात की उनकी टेक्निकल सर्विस में इम्प्रोवाइजेशन होता हुआ दिखेगा। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। चैलेंजेस कहाँ कहाँ देखने को मिल सकते हैं, तो डिसीजन मेकिंग में चैलेंजेस देखने को मिल सकते हैं। क्यों? क्योंकि जब दो बड़ी बैंक के जो, अ, मैनेजिंग बोर्ड है, ओके, जो बड़े-बड़े ऑफिसर्स है, वो जब आके इकट्ठा होंगे तो वहाँ पे क्लैशेस होने का चांसेस रहेंगे, ईगो क्लैशेस, कि भाई हम, हम तो ऐसे चलाते थे, वो बैंक वाला बोलेगा कि हम तो ऐसे चलाते थे। तो इस केस में हो सकता है कि भाई थोड़ा जो डिसीजन मेकिंग है कुछ जब तक, अ, पूरी तरह से एक दूसरे के साथ एडजस्ट नहीं हो जाते तब तक डिसीजन मेकिंग में स्लो डाउन देखने को मिल सकता है। ओके, चलिए, और स्लो डाउन इन इकोनॉमी तो ऑलरेडी चल ही रहा है, तो उसका भी असर इन बैंक्स पे देखने को मिलेगा। तो आने वाले एक दो साल लगेंगे इन दोनों को कंप्लीटली मर्ज होने में और अपना पूरा जो ऑपरेशन है उसको साथ-साथ, अ, मर्ज करने में और साथ-साथ एडमिनिस्टर करने में। ओके, चलिए, तो I hope the entire topic is now clear. अब हमें बात करनी है, अ, जब से कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक स्टार्ट हुआ है फ्रॉम, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट मार्च, ठीक है, हम लॉकडाउन की सिचुएशन में हैं। अब लॉकडाउन की सिचुएशन में जब हम हैं तो पार्लियामेंट भी नहीं मिल रही है। अब जब पार्लियामेंट नहीं मिल रही है बट तब हो सकता है कि गवर्नमेंट को कुछ ऐसे ऐसे रूल्स लाने हो जो कि हमें इस पेंडेमिक की सिचुएशन में मदद करे। अब गवर्नमेंट, डेमोक्रेसी में गवर्नमेंट के पास ऐसी पावर तो है नहीं कि प्राइम मिनिस्टर को जो मन चाहा वो उन्होंने कर दिया, वो नहीं कर सकते। उनको हमेशा चुने हुए जो जनप्रतिनिधि है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से, लोकसभा के और राज्यसभा के, वहाँ पे उनको अपना आइडिया रखना पड़ेगा, अपना बिल रखना पड़ेगा। अगर वो बिल पास होता है तो वो एक्ट में कन्वर्ट होगा, right, after the signing of, uh, president of India. But अब जब दोनों जो हाउसेस है वो ऑपरेशन में ही नहीं है, ओके, वो अभी मिल ही नहीं रहे हैं, उनका जो सेशन है that is not active. अब इस सिचुएशन में क्या प्राइम मिनिस्टर या जो कैबिनेट है वो वेट करेगा कि भाई जब लोकसभा के सारे सदस्य मिलेंगे तब हम इसके ऊपर एक्शन लेंगे? नहीं, तब तक तो काफी डिले हो चुका होगा। अगर मुझे कोई इमरजेंसी में एक्शन लेना है तो ऐसी इमरजेंसी की सिचुएशन को टैकल करने के लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 123 में प्रेसिडेंट को कुछ पावर्स दी गई है कि अगर प्रेसिडेंट कैबिनेट के आ, किसी आइडिया को अगर मंजूरी देते हैं, किसी प्रस्ताव को, किसी प्रपोजल को अगर साइन कर देते हैं तो उसको ऑर्डिनेंस माना जाएगा and from that very minute उसको अफेक्ट पूरे देश में कर दिया जाएगा, अप्लाई कर दिया जाएगा। ओके, चलिए, so an ordinance is a law that is promulgated by the president of the of India only when the Indian parliament is not in session. तो ये कब कर सकते हैं? जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं है। अगर पार्लियामेंट सेशन में है तो प्रेसिडेंट के पास ऐसा कोई पावर नहीं रहता है, जिसको हम हिंदी में अध्यादेश कहेंगे। President promulgates an ordinance on the recommendation of the union cabinet. Similarly, governor of Indian states can also initiate ordinance only when a legislative assembly is not in session, when it is a unicameral legislature, and when legislative assembly along with legislative council both are not in session, when it is a bicameral legislature. तो जो पावर्स नेशनल लेवल के लिए प्रेसिडेंट को दिए गए हैं, वैसे ही पावर स्टेट लेवल के ऊपर गवर्नर को दिए गए विथ सम माइनर चेंजेस। अब ऑर्डिनेंस का मतलब क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया, ordinance are like a law. Okay, वो लॉ ही है but not enacted by the parliament but rather promulgated by president of India when Lok Sabha and Rajya Sabha और either of the houses is not in the session. जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाई इतना टाइम नहीं है हमारे पास कि भाई जब लोकसभा राज्यसभा के लोग मिलेंगे, डिस्कशन होगा और उसके बाद एक्ट बनेगा। No, we do not have that time in the, uh, situation of crisis. तो तब जाके प्रेसिडेंट को ये एक्स्ट्रा पावर दी गई है कि भाई कैबिनेट जो भी जिस पे भी चाहे उस पे, अ, प्रेसिडेंट नोट दे देंगे और उस वो कुछ टाइम के लिए छह महीनों के लिए वो क्या बन जाएगा, पूरे देश में लॉ के तौर पर फॉलो किया जाएगा। Union cabinet's recommendation is a must for an ordinance to be promulgated. तो प्रेसिडेंट है वो यूनियन कैबिनेट की, अ, रिकमेंडेशन के बगैर कुछ नहीं करेंगे और एक बार यूनियन कैबिनेट ने कुछ बोला तो प्रेसिडेंट उसको मना भी नहीं करेंगे। Using ordinances immediate legislative actions can be taken. ठीक है, तो हमें, अ, जब ये जो पावर प्रेसिडेंट को दी गई है उसका फायदा ये है कि क्राइसिस की सिचुएशन में अगर कोई डिसीजन लेना है तो हमें हाउस के मिलने का वेट नहीं करना पड़ेगा। ओके, ताकि जो, अ, लेजिस्लेटिव एक्शंस है उसमें कोई भी टाइप का डिले ना हो। For an ordinance to exist, it should be approved by the parliament within 6 weeks of it being introduced. Parliament is required to sit within 6 weeks from when ordinance was introduced. तो देखिए पार्लियामेंट की, अ, ऑर्डिनेंस की जो लाइफ होगी वो कब तक की होगी, 6 महीने तक की होगी। अब इन 6 महीनों में पार्लियामेंट का मिलना जरूरी है। Within this 6 months parliament has to meet, और अगर पार्लियामेंट उसको पास कर देती है तो वो लॉ बन जाएगा, अगर पार्लियामेंट उसको रिजेक्ट कर देती है तो वो उसी टाइम से वो रिजेक्ट हो जाएगा और वो, वो लॉ नहीं रहेगा। Okay, ordinance making power of the president क्या है? तो जैसे कि मैंने बताया कि ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर जो है प्रेसिडेंट की वो आपको बताई गई है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 123 में। Article 123 deals with the ordinance making power of the president. President has many legislative powers and this power is one of them. और जो डिटेल्स है वो आपको यहाँ पे दी गई है। He can only promulgate the ordinance under these circumstances. और वो कौन सी सिचुएशन है जब then only president can promulgate this, तो वो है when both the houses, दोनों सदन या तो दोनों में से एक सदन सेशन में नहीं है। ओके, दूसरा है circumstances occur where the president think it's necessary to act without waiting for houses to assemble. तो जब प्रेसिडेंट को ऐसा लगेगा कि भाई इतनी, अ, इमरजेंसी की सिचुएशन है, इतनी क्राइसिस की सिचुएशन है कि दोनों हाउसेस के इकट्ठा होने तक का भी वेट नहीं किया जा सकता, उस सिचुएशन में प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस इश्यू करेंगे। An ordinance can be retrospective in nature, तो वो रेट्रोस्पेक्टिव हो सकता है। An ordinance rolled out when both the houses are in session is void in nature. The parliament has to approve the ordinance within 6 week of its reassembly. तो जब दोबारा पार्लियामेंट मिलती है उसके 6 हफ्ते के अंदर अंदर, ओके, जो पूरा सेशन का जो टाइम है, जि-, जिस दिन से पार्लियामेंट मिली है उसके 6 वीक के अंदर अंदर इसको पास करना है, इसको आपको रिजेक्ट कर देना है। Okay, acts done and completed under the ordinance before it lapses remains fully active. Unlike the Indian Constitution, most of the democratic constitution of the world don't give such ordinance making power to their president. तो काफी सारे, अ, डेमोक्रेसीज में प्रेसिडेंट को ऐसी पावर नहीं दी गई है, but it is the beauty of Indian Constitution कि उनको ये पावर मिली हुई है। It has no connection with the president's power to proclaim a national emergency. The power of ordinance making is not to be taken as a substitute for the legislative power. Only under special circumstances ordinances can be rolled out. But देखिए आजकल हमारी पॉलिटिक्स ऐसी हो गई है कि अगर गवर्नमेंट को ऐसा लगता है कि भाई एक भी बिल मेरा एक भी आ, सदन में, एक भी हाउस में अगर पास नहीं हो पाएगा मेजोरिटी से, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, चालाकी से जब एक आ, जो हाउस है वो खत्म होने वाला होगा या खत्म हो चुका होगा तब दूसरे दिन ऑर्डिनेंस लेके आ जाएगी, ताकि वो सारी जो कॉन्स्टिट्यूशनल नेसेसिटीज है टू ब्रिंग द ऑर्डिनेंस वो सारी कंप्लीट हो जाए और वो ऑर्डिनेंस अप्रूव भी हो जाए। Okay, president's power to roll out the ordinance is justiciable on the ground of malafide. Okay, चलिए, और देखिए इतने सालों में मैं फ्रॉम 1990 टू 2030 इतने ऑर्डिनेंस आपको देखने को मिले और सबसे ज्यादा ऑर्डिनेंस लाए गए 1993। ओके, 1993 में ऑलमोस्ट 34 जितने ऑर्डिनेंस लाए गए थे, जो कि एक साल में लाए गए ऑर्डिनेंस के नंबर्स में सबसे ज्यादा था। What are the limitations of the ordinance making power of the president? तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर एक भी हाउस सेशन में है तब ऑर्डिनेंस नहीं लाया जा सकता। President can promulgate an ordinance only when both the houses are not in session और only one house is in the session. अगर ये कंडीशन पूरी नहीं हो रही है तो प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस नहीं ला सकते। For an ordinance to be promulgated, such circumstances should be there which deem it necessary for president to legislate through the ordinance. Otherwise, president doesn't interfere in the, uh, legislation work of the government, right? Uh, India में president is just like a rubber stamp. Cabinet ने जो बोला उसको अप्रूव कर दिया, कैबिनेट ने रिजेक्ट करने को बोला तो उसको रिजेक्ट कर दिया। ओके, uh, ब्लंटली प्रेसिडेंट अपनी लेजिस्लेटिव पावर यूज नहीं करते क्योंकि उनको उतनी लेजिस्लेटिव पावर दी ही नहीं गई है। ओके, चलिए, और ये कुछ केसेस है जब जिसके बेसिस पे ये पूरा जो, अ, आपका ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है उसमें सालों साल चेंजेस किए गए हैं। Okay, so ordinance can be introduced only on those subjects on which the Indian parliament can make laws. Okay, तो ऑर्डिनेंस प्रेसिडेंट उसी सब्जेक्ट पे लाएँगे जिस सब्जेक्ट पे पार्लियामेंट लॉ बना सकती हो। Ordinances can not take away any rights of citizens that are guaranteed by the fundamental rights of the Indian Constitution. Ordinance ceases to exist if Parliament takes no action within 6 weeks from its reassembly. Ordinance also stands void if both the houses pass a resolution disapproving the ordinance. Okay, and the maximum life of, life of an ordinance can be 6 months and 6 weeks, right? 6 months and 6 weeks is the maximum life of an ordinance. Okay, चलिए, तो ऐसा एक जो important ordinance during the COVID-19 pandemic लाया गया वो है एपिडेमिक डिजीजेस ऑर्डिनेंस 2020, और जो कि, अ, पेश किया गया था, अ, ministry of health and family welfare की तरफ से, और ये जिस दिन से प्रोम्यूलगेट हुआ, मतलब जिस दिन से वो एप्लीकेबल हुआ, वो डेट थी 22 अप्रैल 2020, अप्रैल 22 2020। क्या था ये बिल? तो ये जो, अ, ऑर्डिनेंस है वो, अ, प्रोटेक्ट करता है उन हेल्थ वर्कर्स को जो अपनी जान हथेली पर रखकर कोविड नाइन्टीन में लोगों को मदद कर रहे हैं। The epidemic diseases ordinance 2020 was promulgated on, uh, April 2022. The ordinance amends the Epidemic Disease Act 1897. तो आपको ये चीज़ एक याद रखनी है कि वो कौन से एक्ट को बदलाव कर रहा है। The act provides for the prevention of the spread of dangerous epidemic diseases, और उसको रोकने के लिए गवर्नमेंट को जो जो चेंजेस लाने थे वो सारे इस ऑर्डिनेंस में गवर्नमेंट ने ऐड कर दिए। The ordinance amends the act to include protections for healthcare personnel combating epidemic diseases and expands the power of the central government to prevent the spread of such disease. तो हमें पता है कि भाई अभी जो अप्रूवल है उसमें पढ़ने की जरूरत नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो बोल दिया दैट वो पत्थर की लकीर हो गई during this COVID nineteen pandemic, right? क्यों? क्योंकि अगर सारे अप्रूवल्स के चक्कर में अगर पढ़ने जाएँगे तब तक, अ, जो स्प्रेड है, अ, वायरस का वो काफी ज्यादा फैल जाएगा, तो उतना टाइम गवर्नमेंट के पास नहीं है। एक एक पल कीमती है, and that's why this changes has been made. Okay, और इस, अ, ऑर्डिनेंस के की फीचर्स क्या है? So the ordinance defines health care service personnel as a person who is at a risk of contracting the epidemic disease while carrying out duties related to the epidemic. Okay, तो हेल्थ केयर पर्सोनल किसको गिना गया है? देखिए उसकी डेफिनेशन क्यों डिसाइड की गई है, ताकि पीछे जब मैं आपको पढ़ाऊँगा कि भाई उसको इंश्योर, इंश्योरेंस मिलेगा, अगर उसकी डेथ हो जाती है उस, उस, तो उसके फैमिली को भी, आ, कुछ पैसे दिए जाएँगे। ओके, तो उसकी डेफिनेशन डिसाइड होना बहुत जरूरी है, डिफाइन होना बहुत जरूरी है, and that's why the, uh, definition of service personnel is given under this, uh, act, under this ordinance. तो ऐसे जितने भी लोग हैं जो डायरेक्टली अपनी ड्यूटी परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, उनको घर बैठने का ऑप्शन नहीं है, और अगर वो डिजीज को कैप्चर करते हैं उन लोगों को हेल्थ केयर सर्विस पर्सोनल माना जाएगा। They include public and clinical health care providers such as doctors and nurses, ward boys, etcetera. Any person empowered under the act to take measures to prevent the outbreak of the disease. Okay, जैसे काफी सारे जो, अ, गवर्नमेंट पर्सोनल है, गवर्नमेंट ऑफिसर्स है, जिनको रास्ते पे खड़ा रह के सारी जो, अ, योजना है उसको देखना पड़ रहा है, अगर वो during their, uh, during performing their duties अगर वो वायरस को कैच करते हैं तो उनको भी क्या गिना जाएगा, हेल्थ केयर पर्सोनल ही गिना जाएगा। And third, other persons designated as such by the government. Okay, तो और स्टेट गवर्नमेंट अगर डिसाइड करती है कि भाई this is the health personnel, तो उसको भी इस एक्ट के अंदर हेल्थ पर्सोनल गिना जाएगा। An act of violence includes any of the following acts committed against a health care service personnel. देखिए ये क्यों लाना पड़ा हमारे देश में, ये हमारे देश के लिए बड़ी बड़ी बुरी बात है कि हमें काफी सारे ऐसे इंसिडेंट देखने को मिले कि जब, अ, डॉक्टर की टीम किसी एरिया में टेस्टिंग के लिए जाती थी तो ऊपर से उनके ऊपर स्टोन पेल्टिंग होता था, उनके ऊपर थूका जाता था, पत्थर फेंके गए उनके ऊपर, और सारे हथियार फेंके गए। तो इन सारी, अ, चीजों की वजह से जो डॉक्टरों की टीम थी वो डर गई कि भाई हम एक तो अच्छा काम कर रहे हैं, हमारी जान हथेली पे रखे, हमारे फैमिली से दूर रह के पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिनों तक वो लोग हॉस्पिटल में रह रहे हैं, और जब हम टेस्टिंग करने जा रहे हैं लोगों के लिए तो हमें सामने ऐसा बर्ताव देखने को मिलता है। तो गवर्नमेंट ने तुरंत उसके लिए भी रूल ला दिया कि भाई your security is our utmost concern, ठीक है, तो आपको हम पूरी तरह से सिक्योर कर रहे हैं, आपको डरने की जरूरत नहीं है, जो आपके ऊपर हमला करेगा उसको जेल भेजा जाएगा, उसको सजा दी जाएगी। ओके, चलिए, तो and that's why the act of violence is also defined. क्या, क्या ऐसी एक्ट ऑफ वायलेंस होगी? तो वो होगी हैरेसमेंट इंपैक्टिंग लिविंग और working conditions, harm, injury, hurt और danger to life of the doctor, nurse etcetera, obstruction in discharge of his duties, loss or damage to the property or documents of the healthcare service personnel. Property is defined to include a clinical establishment, quarantine facility, mobile medical unit, other property in which a healthcare service personnel has direct interest in relation to the pandemic. तो प्रॉपर्टी को भी डिफाइन किया गया और एक्ट ऑफ वायलेंस को भी यहाँ पे डिफाइन किया गया है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। एग्जाम में आपको देखिए किस तरह से सवाल पूछा जाएगा कि भाई which of the following is not described as act of violence under the epidemic disease ordinance 2020। तो आपको पता होना चाहिए कि भाई क्या एक्ट ऑफ वायलेंस है और क्या एक्ट ऑफ वायलेंस नहीं है। ओके, तो this particular thing is described here, right, this. Okay, चलिए, The ordinance specifies that no, no person can commit or abet the commission of an act of violence against a healthcare service personnel or abet or cause damage or loss to any property during an epidemic between 3 months and 5 years. देखिए तो 3 महीने से लेकर 5 साल तक की, अ, जेल की सजा हो सकती है अगर वो, अ, किसी service personnel, health care service personnel, personnel को, अ, नुकसान पहुंचाता हुआ कोई इंसान दिखता है या तो उसकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाता हुआ दिखता है। उसके साथ साथ fine between 50,000 and 2 lakh rupees will also be levied. ठीक है, जेल की सजा के साथ साथ 50,000 रुपए और 2 लाख रुपए का जुर्माना भी ऐसे इंसानों के ऊपर लगाया जाएगा जो वायलेंट एक्ट में इन्वॉल्व होंगे।
These offence may be compounded by the victim with the permission of the court. If an act of violence against a healthcare service personnel causes grievous harm, the person committing the offense will be punishable with imprisonment between 6 months to 7 years and a fine between 1 lakh rupees and 5 lakh rupees. अगर, अ, वायलेंट एक्ट कर रहा है और अगर कुछ, अ, सीरियस इंजरीज हो जाती है हेल्थ केयर पर्सोनल्स को, तो जो सजा है वो और ज्यादा बढ़ जाएगी, 6 मंथ से लेकर 7 इयर्स तक हो जाएगी और फाइन जो है वो 1 लाख रुपए से लेकर 5 लाख रुपए तक हो जाएगा। And these offences are cognizable and non bailable. Okay, तो these offences are cognizable and non bailable, तो ऐसे किस्सों में बेल भी कोर्ट आपको प्रोवाइड नहीं करवाएगा। कॉम्पनसेशन का क्या प्रावधान रखा गया है? Persons convicted of offences under the ordinance will also be liable to pay a compensation to the healthcare service personnel whom they have hurt. Such compensation will be determined by the court. तो जैसा जैसा केस होगा उस हिसाब से कॉम्पनसेशन डिसाइड किया जाएगा। In the case of damage or loss of property, the compensation payable to the victim will be twice the amount of the fair market value of the damage or lost property as determined by the court. If the convicted person fails to pay the compensation, the amount will be recovered as an arrear of land revenue under the Revenue Recovery Act 1890. तो उसकी जो चीजें होगी उसको बेचकर भी वो पैसा, अ, जो विक्टिम फैमिली या विक्टिम जो हेल्थ केयर पर्सोनल है उसको दिया जाएगा। ओके, तो देखिए हेल्थ केयर पर्सोनल को इतनी सारी सिक्योरिटी, अ, ड्यूरिंग द पेंडेमिक दी गई है। अब अगर आप सोचिए कि लोकसभा या राज्यसभा के मिलने का अगर हम वेट करते तो एक तो पहली पॉसिबिलिटी थी ही नहीं कि क्योंकि सारे ट्रैवल बंद थे। ओके, पूरे देश में पूरी तरह से लॉकडाउन था, हाईवेज बंद कर दिए गए थे, ट्रेन बंद कर दी गई थी, अ, फ्लाइट्स बंद कर दी गई थी। तो जो एमपीज थे वो अपने अपने रीजन से दिल्ली पहुँच नहीं पाते। ओके, तो कॉन्स्टिट्यूशनली दोनों सदनों का मिलना नामुमकिन था, ऑलमोस्ट नामुमकिन था। तो अगर इसके लिए वेट करते तो तब तक तो न जाने कितने हेल्थ केयर पर्सोनल, अ, ऐसी वायलेंट का शिकार हो सकते थे। तो इसीलिए, अ, प्रेसि-, कैबिनेट की अप्रूवल के बाद, प्रेसिडेंट के अप्रूवल के बाद ये एक ऑर्डिनेंस लाया गया और उसी दिन से जो भी हेल्थ केयर पर्सोनल के सामने वायोलेंट एक्ट करेगा उसको सीधा जेल भेज दिया जाएगा। Okay, and that's why the ordinance is necessary and that's why the ordinance is effective. Okay, तो आपको यहाँ पे उसकी इफेक्टिवनेस जो है वो भी इस, अ, इंसिडेंट से आपको पता चलती है। तो ऐसे काफी सारे, अ, जो ऑर्डिनेंस है वो ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक लाए गए हैं। Uh, some of those incidents are the salaries and allowances of ministers amendment ordinance. तो मिनिस्टर के जो सैलरीज और अलाउंसेस है उसको घटा दिया गया है, तो उसमें चेंजेस करने के लिए भी एक ऑर्डिनेंस लाया गया। अब ये पास कब होगा? जब, अ, अ, पार्लियामेंट जब मिलेगी तब ये ऑर्डिनेंसेस पास हो गए आने वाले छह महीनों में। Okay, the salary allowances and pension of members of parliament ordinance 2020, तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो मिनिस्टर नहीं है बट मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उनकी जो सैलरी, उनके जो पर्क्स, उनके जो अलाउंसेस है उसको भी क्या कर दिया गया है, घटा दिया गया है और ऑलमोस्ट 30% जितना घटा दिया गया है। The taxation and other laws, ठीक है, देखिए पेंडेमिक के चलते काफी सारे टैक्सेशन में भी रिलैक्सेशन देना पड़ा, मॉरेटोरियम पीरियड लाना पड़ा और ये सारी चीजें करनी पड़ी, तो उसकी वजह से टैक्सेशन लॉज में भी सम ऑफ द प्रोविजन में आपको अमेंड करना पड़ा फिनेंस मिनिस्ट्री को, तो उसका भी क्या लाया गया, ऑर्डिनेंस लाया गया है। जब, अ, सदन मिलेगा तब वो बिल लाया जाएगा और उसको पास करवाया जाएगा। और, और ये कुछ तीन ऑर्डिनेंस है, homeopathy central council ordinance, Indian medicine central council ordinance and epidemic disease ordinance. तो these are some of the important ordinances. Okay, I hope the entire lecture is now clear. Okay, और ये कुछ और ऑर्डिनेंस के जो लिस्ट है, ओके, आ, तो वो जस्ट आपको एक बार अगर टाइम मिले तो अपने हिसाब से देख लीजिएगा, अदरवाइज जो, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्डिनेंस था वो तो मैंने आपको बता दिया है। Stay home, stay safe, thank you. अगर कोई डाउट है तो reach out to me and we will solve that doubt. Thank you.